Welcome back everyone. इस वीडियो में डिस्कस करेंगे anomalous secondary growth in Bignonia stem. Last video में वीडियोस में हम कुछ अलग अलग टाइप के Anomalous secondary growth के एग्जांपल्स डिस्कस कर चुके हैं, जैसे साल्वाडोरा, लेप्टिडीनिया लेप्टिडिना। इसके अलावा हमने कायरेंथस के बारे में डिस्कस किया था, तो वो स्ट्रक्चर्स हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। उन वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे बिग्नोनिया के अंदर सेकेंडरी ग्रोथ के अंदर कौन सा स्ट्रक्चर है जो कि एनामलस होता है। बिग्नोनिया का अगर हम ट्रांसवर्स सेक्शन कट करके देखते हैं अंडर माइक्रोस्कोप तो वो कुछ ऐसा नजर आता है। इसके अंदर एपिडर्मिस होती है, इसके बाद यहाँ पे ये हाइपोडर्मिस पाई जाती है, ठीक है, कहीं कहीं ये ऐसे उभार में हाइपोडर्मिस ये पाई जाती है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट कोर्टेक्स की लेयर होती है ये वाली, then endodermis होती है, फिर पेरिसाइकिल यहाँ पे पाई जाती है और यहाँ पे पाई जाएंगे फिर ये phloem के वेज वेज यहाँ पे पाए जाते हैं, ये सेकेंडरी phloem यहाँ पे पाया जाता है, ये phloem फाइबर्स यहाँ पे होते हैं जो कि ये वेज फॉर्म करते हैं। इसके अलावा ये बीच में पिथ हो गई एंड ये सेकेंडरी जाइलम होता है, ठीक है, सेकेंडरी जाइलम होगा। तो सेकेंडरी जाइलम, सेकेंडरी phloem और ये सब चीजें यहाँ पे पाई जाएंगी। अब इसका सेलुलर स्ट्रक्चर कुछ ऐसा टाइप का नजर आएगा। तो सेलुलर स्ट्रक्चर के अंदर अगर हम देखें तो सबसे बाहर एपिडर्मिस होती है जो कि क्यूटिकल युक्त होती है। फिर इसके अंदर ये थोड़ा सा उभार पाया जाता है जो कि पैरेन्काइमा एंड यहाँ पे स्टार सीथ यानी कि एंडोडर्मिस यहाँ पे बनाता है। इसके अलावा यहाँ पे कहीं कहीं स्क्लेरेन्काइमेटस के पैचेस भी पाए जाते हैं। फिर यहाँ पे ये कैम्बियम पाया जाता है और इसके अलावा ये बास्ट फाइबर्स इसके अंदर पाए जाते हैं, ऐसे बास्ट फाइबर पाए जाते हैं, phloem वेज यहाँ पे पाए जाते हैं, ये जाइलम यहाँ पे हो गए, गोल गोल वाले जाइलम है, प्राइमरी जाइलम हो गया, सेकेंडरी जाइलम यहाँ पे होता है। तो ये स्ट्रक्चर यहाँ पे इस स्ट्रक्चर के अंदर और ये अंदर की तरफ पिथ पाई जाती है। अब इसको अगर हम वन बाय वन इसके स्ट्रक्चर्स के बारे में डिस्कस करें तो सबसे पहले एपिडर्मिस पाई जाती है। एपिडर्मिस रेक्टेंगुलर सेल्स की बनी हुई एक एक स्तरीय सिंगल सेल की सिंगल लेयर्ड एपिडर्मिस ये पाई जाती है सबसे बाहर की तरफ, और उस पर एक मोटी परत पाई जाती है जिसको क्यूटिकल बोलते हैं। तो ये क्यूटिकल युक्त होती है। इसके अलावा मल्टी सेलुलर हेयर्स भी यहाँ पे पाए जाते हैं। इसके बाद एपिडर्मिस के बाद यहाँ पे कॉर्टेक्स पाई जाती है। कॉर्टेक्स जो है ये दो स्तर वाला कॉर्टेक्स पाया जाता है, ठीक है, दो लेयर्स का बना हुआ होता है, जिसके अंदर एक यहाँ पे बाह्य स्तर कोलेनकाइमा की बनी हुई होती है जो कि एपिडर्मिस के ठीक नीचे दो से तीन कोशिकाओं वाला एक मोटा एक लेयर बनाती है और इसके अंदर इंटरसेलुलर स्पेस अनुपस्थित रहते हैं, ठीक है। कोलेनकाइमा के अंदर कोई इंटरसेलुलर स्पेस यहाँ पे नहीं पाया जाएगा।
एपिडर्मिस पर तरुण अवस्था में यानी कि यंग स्टेज के अंदर रीजेस पाए जाते हैं, ऐसे करके ऐसे रीजेस इसके अंदर पाए जाते हैं, रीजेस दिखाई देते हैं जो परिपक्व यानी मेच्योर स्टेज में लुप्त हो जाते हैं। परिपक्व अवस्था में स्क्लेरेन्काइमेटा का उद्भव हो जाता है, ठीक है, स्क्लेरेन्काइमेटा यहाँ पे बन जाता है, इसका ओरिजिन हो जाता है। इसके बाद सेकंड यहाँ पे आता है कोलेनकाइमा के बाद कोलेनकाइमा स्क्लेरेन्काइमा के ठीक नीचे, ठीक है, यहाँ पे क्या था, यहाँ पे ये कोलेनकाइमा था। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट क्या होता है, यहाँ पे कोलेनकाइमा के ठीक नीचे sclerenchyma, collenchyma and sclerenchyma के ठीक नीचे तीन से चार स्तरीय पैरेन्काइमा पाया जाता है। फर्स्ट लेयर कोलेनकाइमा थी, फिर पैरेन्काइमा यहाँ पे पाई जाती है। पैरेन्काइमा के अंदर अंतरकोशिकीय अवकाश पाए जाते हैं, ठीक है, अंतरकोशिकीय अवकाश यहाँ पे पाए जाते हैं और ये रीजेस में एपिडर्मिस के ठीक नीचे स्थित होती है। पुराने तने का जो कोर्टेक्स कोर्क और कोर्क कैम्बियम युक्त होता है। पुराना अगर हम देखें ओल्ड उसकी एज हो गई है तो उसके अंदर कोर्टेक्स, इसके अलावा कोर्क, कोर्क कैम्बियम ये युक्त होता है, यानी पेरिडर्म उसके अंदर बनी हुई होती है। इसके बाद एंडोडर्मिस जो है, एंडोडर्मिस अनडिस्टिंग अनडिस्टिंग्विशेबल होती है, अविभेदीय होती है, इसमें कैस्पेरियन स्ट्रिप का अभाव दिखाई देता है। पेरिसाइकिल जो है स्क्लेरेन्काइमेटा के पैचेस की बनी हुई होती है और इसमें कोशिकाएं इरेगुलर अनियमित होती हैं। ये पैचेस विभिन्न प्रकार के होते हैं और वलय में पाए जाते हैं। इसके सबसे अंदर पाया जाएगा वास्कुलर बंडल। वास्कुलर बंडल जो है ये कॉन्जॉइंट, कोलेटरल, खुले एवं इंडार्क टाइप के होते हैं। प्राथमिक phloem टूटकर छोटे छोटे टुकड़ों में दिखाई देता है और सेकेंडरी phloem तथा प्राथमिक जाइलम स्पष्ट दिखाई देते हैं। पेरिसाइकिल के ठीक नीचे जाइलम पाया जाता है जिसमें चार स्थानों पर कभी कभी चार से अधिक पर phloem के वेज पाए जाते हैं, ठीक है। इस स्ट्रक्चर के अंदर हमने देखा था कि यहाँ पे phloem के वेज यहाँ पे पाए जाते हैं और phloem पेरिसाइकिल के समीप पाया जाता है जिसके चप्पे कुचले हुए और चुम चुमदार होते हैं, ठीक है। ये कैसे होते हैं, ये बिल्कुल विलुप्त या फिर कुचला हुआ होता है प्राइमरी phloem. द्वितीयक phloem जो है, द्वितीयक phloem का एक पूर्ण वलय उपस्थित होता है जो चारों ओर विकर्ण भागों में द्वितीयक जाइलम यानी सेकेंडरी जाइलम के अंत स्थापित होकर यू के आकार की संरचना बना लेता है, ठीक है। ये क्या करता है, यू के आकार की ऐसे संरचना ये बना लेता है और यहाँ पे ऐसे जाइलम पाए जाते हैं और ये बीच में ये ऐसे phloem यू शेप के phloem पाए जाते हैं। इसके बाद मेडुलरी रेज यहाँ पे पाई जाती हैं जो कि पैरेन्काइमा की बनी हुई होती है। phloem की कुछ कोशिकाओं की एक मोटी परत होती है जो कि इसके अंदर वास्ट फाइबर्स पाए जाते हैं, ठीक है, वास्ट फाइबर्स यहाँ पे पाए जाते हैं। कैम्बियम की एक लेयर उपस्थित होती है जो कि phloem और जाइलम के जाइलम को आपस में अलग करती है, पृथक करती है। phloem के जो फानो यानी कि वेजेस है, वेज के कारण यहाँ पे द्वितीयक जाइलम में चार या उससे अधिक ऐसे खांचे पाए जाते हैं, ठीक है। जो हमने सबसे स्टार्टिंग वाले डायग्राम में देखा था उसके अंदर ऐसे वेज बन जाते हैं इस इस द्वितीयक जाइलम के चारों ओर यहाँ पे ये पाए जाते हैं, phloem के खांचे पाए जाते हैं। चारों कोणों पर उपस्थित चार खांचे यानी कि ग्रूव यहाँ पे दिखाई देते हैं। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे पाई जाती है पिथ, ठीक है, अंदर की तरफ पिथ पाई जाती है। और पिथ की अगर हम देखो ये ये बने हुए हैं, ठीक है, ऐसे टाइप के, ये ऐसे यू शेप के, ये ऐसे बने हुए वेजेस phloem के। इसके बाद ये जो पिथ है ये पैरेन्काइमा का बना होता है और इसके अंदर अंतरकोशिकीय अवकाश पाए जाते हैं। इन पिथ के अंदर क्या है, ऐसे इंटरसेलुलर स्पेसेस यहाँ पे पाए जाते हैं। इसके बाद इसके अंदर स्पेशल स्ट्रक्चर, स्पेशल करैक्टर क्या होते हैं सेकेंडरी ग्रोथ के अंदर, तो Bignonia के तने के अंदर कैम्बियम सामान्य होती है, लेकिन कुछ समय बाद कैम्बियम द्वारा बाहरी सतह पर द्वितीयक phloem तत्वों यानी कि द्वितीयक phloem एलिमेंट्स की अपेक्षा भीतर की तल पर द्वितीयक जाइलम एलिमेंट्स अधिक बनते हैं। ठीक है, द्वितीयक phloem यहाँ पे क्या होता है, जो बाहरी सतह है उस पर द्वितीयक phloem एलिमेंट्स की अपेक्षा द्वितीयक जाइलम ज्यादा बनते हैं। जैसे ये इधर साइड द्वितीयक phloem यहाँ पे बनने थे, द्वितीयक phloem यहाँ पे बनने थे, लेकिन इस साइड क्या बन रहे हैं, द्वितीयक जाइलम के एलिमेंट ज्यादा बनते हैं। Bignonia की जो स्टेम है उसके अंदर कैम्बियम के द्वारा चार या इससे अधिक स्थानों पर भीतर की ओर द्वितीयक जाइलम की अपेक्षा बाहर की ओर द्वितीयक phloem का निर्माण अधिक होता है, जिसके फलस्वरूप द्वितीयक जाइलम सेकेंडरी जाइलम में सेकेंडरी phloem के चार गहरे फान यानी वेजेस यहाँ पे बन जाते हैं। ये भी इसका एक स्पेशल करैक्टर है कि इसके अंदर ये वेजेस बन जाते हैं। कैम्बियम की इस असामान्य क्रिया एबनॉर्मल प्रोसेस के कारण चार विकर्ण स्थानों पर चार विकर्ण चार स्थानों तक सीमित रहती है और उसके बाद किसी प्रकार का असामान्य एबनॉर्मल बिहेवियर इसके अंदर नहीं होता है। तो परिपक्व होने पर तने में उभार या फिर रिजीज या फिर फरोज यहाँ पे दिखाई देती है। ठीक है, वो किसकी वजह से होते हैं, वो इस कैम्बियम की एबनॉर्मल एक्टिविटी की वजह से होता है। तो यही यहाँ पे एबनॉर्मल एक्टिविटी पाई जाती है Bignonia के अंदर। तो यहाँ तक हमने Anomalous secondary growth के कुछ एग्जाम्पल्स डिस्कस कर लिए हैं अलग अलग वीडियोस के अंदर। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो से हम स्टार्ट करेंगे रूट एपिकल मेरिस्टेम के बारे में, या फिर जो रूट के टिश्यूज होते हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे ऑर्गेनाइजेशन होता है रूट एपिकल मेरिस्टेम का, कैसे वहाँ पे रूट माइक्रोब इंटरेक्शन पाए जाते हैं, वॉस्कुलर टिश्यू डिफ्रेंसिएशन होता है रूट्स के अंदर। तो ये सब टॉपिक्स हम अपकमिंग वीडियोस के अंदर डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर हेल्पफुल लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, इन चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.